हेलो एवरीबॉडी, अपने पिछले लेक्चर में हमने TotalInternalReflection स्टडी किया था। आज हम उसकी एप्लीकेशन देख रहे हैं, sparkling of diamond. Diamond जो होता है वो स्पेशली कट होता है, जिसकी वजह से उसके अंदर चमक होती है। अगर ये स्पेशल जियोमेट्रिक कट नहीं है तो डायमंड में चमक नहीं होगी, वो ग्लास शीट की तरह वर्क करेगा। तो ये जो डायमंड है ये TotalInternalReflection की वजह से चमकता है, ना कि इसकी अपनी कोई चमक होती है। अपनी इसकी अंदर कोई, इसके अंदर से लाइट बाहर नहीं निकलती है, जैसे कि कुछ स्टूडेंट सोचते हैं। तो मान लिया जो है बाहर से कोई लाइट रे इसके ऊपर स्ट्राइक कर रही है, बाहर रेयरर मीडियम है, रेयरर मीडियम से लाइट डेंसर मीडियम में जा रही है, इसकी डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा होती है। डायमंड जो होता है वो ट्रांसपेरेंट मटेरियल में सबसे ज़्यादा ऑप्टिकली डेंसर होता है। तो लाइट जो है यहाँ इंसिडेंस एंगल ये जो होता है इसकी कंपैरिजन में रिफ्रैक्शन एंगल छोटा होगा और ये नॉर्मल की तरफ बैंड कर जाएगी। ये नॉर्मल हो गया, नॉर्मल की तरफ बैंड करके लाइट इस डायमंड के अंदर चलेगी। अब जब डायमंड से बाहर निकलने वाली है लाइट, बाहर की तरफ इंसिडेंट है, तो सामने वाले फेस पे जब ये स्ट्राइक करेगी तो यहाँ पर जो इंसिडेंस एंगल होगा ये क्रिटिकल एंगल से बड़ा होगा। इस बात की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, because जो है डायमंड के लिए क्रिटिकल एंगल कितना होता है, 24 डिग्री। डायमंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा डेंस है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है। और आपको पता है पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि साइन सी, जहाँ सी क्या है, critical angle is equal to होता है one upon one mu two. तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज़्यादा होगा उतना ही क्रिटिकल एंगल कम होगा। तो डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से क्रिटिकल एंगल 24 डिग्री होता है एयर एंड डायमंड के कॉम्बिनेशन के लिए, जबकि एयर एंड ग्लास के लिए ये 42 डिग्री होता है। ग्लास के लिए, ग्लास के लिए ज़्यादा है, डायमंड के लिए बहुत ही कम होता है। तो जितना कम ये क्रिटिकल एंगल होगा उतनी ही ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि जो लाइट रे बाहर निकलना चाह रही है वो 24 डिग्री से बड़े एंगल पे स्ट्राइक हो, यानी कि क्रिटिकल से बड़े एंगल पे स्ट्राइक हो। तो यहाँ इसका क्या हो जाएगा, TIR हो जाएगा, TotalInternalReflection हो जाएगा, और लाइट जो है वो सामने वाले फेस पे जाके स्ट्राइक करेगी। अब जो इस फेस पे स्ट्राइक कर रही है, ये वाला फेस जो है वो जानबूझ के ऐसा इंक्लाइंड बनाया गया है ताकि यहाँ पर भी जो लाइट का इंसिडेंस एंगल है वो क्रिटिकल से बड़ा हो, और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, TIR हो जाएगा। यहाँ पे ये नॉर्मल हो गया, नॉर्मल के साथ में ये TIR हो गया, सामने वाले फेस पे स्ट्राइक की। यहाँ पे आपने नॉर्मल खींचा, यहाँ पर भी ये एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो क्रिटिकल से बड़ा है, तो लाइट रे डेंसर से बाहर रेयरर की तरफ नहीं निकल पाएगी। आपको पता है कि TIR होने के लिए क्या चाहिए, दो बातें जरूरी हैं, एक तो डेंसर से रेयरर की तरफ लाइट जा रही हो, दूसरी बात जो है वो क्रिटिकल एंगल से बड़े एंगल पे स्ट्राइक हो। अगर वो रेयरर से डेंसर में जा रही है, जैसे कि यहाँ पर अंदर एंटर कर रही है, तब यहाँ TIR नहीं होगा, यहाँ सिर्फ रिफ्रैक्शन होगा। लेकिन यहाँ TIR हो रहा है, यहाँ TIR हो रहा है, यहाँ TIR हो रहा है, और यहाँ से लाइट रे रिफ्लेक्ट होके किसी और फेस पे टकराएगी। और अगर यहाँ पर इंसिडेंस एंगल क्रिटिकल एंगल से कम है तो यहाँ लाइट रे बाहर एग्जिट कर जाएगी। तो इस तरीके से डायमंड के अंदर जाने के लिए लाइट के बहुत सारे रास्ते हैं।
सभी फेसेस से अंदर एंटर कर सकती है, लेकिन एग्जिट करने के बहुत ही कम रास्ते हैं, तो जिसकी वजह से लाइट की इंटेंसिटी काफ़ी बढ़ जाती है और डायमंड हमें स्पार्कलिंग करता हुआ महसूस होता है। अगर हम उसे घुमा के देखें तो लाइट उसके अंदर चारों तरफ से अंदर एंटर कर रही है, लेकिन किसी किसी स्पेशल फेस में से ही वो बाहर एग्जिट कर रही है। लाइट इसी के अंदर ट्रैप हो गई है, मल्टीपल TotalInternalReflections हो रहे हैं जिसकी वजह से उसके अंदर ट्रैप हो गई है। और जब वो लाइट किसी एक फेस में से बाहर निकलती है तो अंदर तो जा रही है सभी फेसेस में से, निकल रही है किसी कम, बहुत ही कम फेसेस में से, कम जगहों में से, तो वो हमें ज़्यादा इंटेंस महसूस होती है, ज़्यादा चमक वाली महसूस होती है और डायमंड जो है हमें चमकता हुआ महसूस होता है। तो इसमें डायमंड जो है वो चमकता है due to TotalInternalReflection and due to high optical density of diamond and due to special cuts of diamonds. तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे हम फाइबर ऑप्टिक केबल की बात करेंगे, साथ ही mirage की बात करेंगे जो कि ऑप्टिकल फिनोमेनाज हैं TotalInternalReflection से रिलेटेड। तब तक के लिए thank you.